नमस्कार दोस्तों, स्वागत, अभिनंदन, वेलकम. आप हैं KD LIVE के इस प्लेटफॉर्म पर, इंडिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म और सबसे सर्वश्रेष्ठ प्लेटफॉर्म में से एक KD LIVE. हार्दिक अभिनंदन, राम राम, नमस्कार सभी दोस्तों को, सभी बच्चों को। कैसे हैं आप लोग? बढ़िया होंगे दोस्तों। कल भी मैं मैराथन class लाया था, आज भी ये, ये class है। मकसद कि ऐसे छोटे-छोटे टॉपिक, वो छोटे-छोटे टॉपिक जो, अ, एक एक दो दो class में खत्म हो जाते हैं। मेरा यही मकसद है कि इन टॉपिक को जल्दी से जल्दी हम खत्म करें। ऐसे टॉपिक जो बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं, ऐसे टॉपिक जो बहुत छोटे-छोटे टॉपिक हैं जो जल्दी जल्दी खत्म होते हुए चले जाते हैं, ऐसे टॉपिक को टारगेट करके मैं आपको पढ़ा रहा हूं। फिलहाल कुछ भी छोड़ नहीं रहा हूं। सबसे बड़ी बात, एक एक चीज मैं पढ़ा रहा हूं जो ऑफलाइन में मैं पढ़ाता हूं। तो बहुत सर बड़ी बात यह है कि बहुत सारे लोगों की गलतफहमी ये होती है कि सर आप उतना ही पढ़ाओगे जितना ऑफलाइन में पढ़ाते हो। तो मैं आपको फिर कह रहा हूं, इस गलतफहमी को दिमाग से निकाल दो। मैं उतना ही पढ़ाऊंगा जितना ऑफलाइन में पढ़ाता हूं। सारी चीजों को मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊंगा, सही है ना। दूसरा, मैं ज्योमेट्री पढ़ा रहा हूं, इसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन ज्योमेट्री मैं अभी स्टार्ट करूंगा, मतलब जो चल रहा है। तो ज्योमेट्री को लेकर के बिल्कुल परेशान ना हो। प्लेलिस्ट में जाकर के ज्योमेट्री की सारी क्लासों को देख लें जो पुरानी क्लासें हो चुकी हैं। ज्योमेट्री की सारी पुरानी क्लासों को आप देख करके मेरे साथ जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों ज्यादा बातें ना करते हुए मैं फिलहाल बातों पर लौट करके आता हूं। तो सर गौतम सर तुरंत कमेंट पर हमारे बच्चों को लगा लीजिए, और बच्चे आ चुके हैं लगभग 200। तो जुड़ जाइए, बिना बातें किए सिर्फ ओनली सेट पढ़ाई करेंगे। जी हाँ दोस्तों, महामैराथन की class एक class हो चुकी है। आपसे रिक्वेस्ट, निवेदन है कि मेरी कल वाली class को जरूर देख लें, जो पिछली class है उसको जरूर देख लें, अदरवाइज तो आप ये समझना कि फिर आपका एज पूरा नहीं हुआ। कल वाली class को देखना बहुत जरूरी। बच्चे जुड़ रहे हैं और मैं तब तक मैं भी जुड़ रहा हूं। जी दोस्तों जरा देखते हैं सर ये क्वेश्चन बहुत जल्दी जल्दी, आज के क्वेश्चन दमदार होंगे, आज के क्वेश्चन हिलाने वाले होंगे, आज के क्वेश्चन खतरनाक होंगे। जी हाँ देखते हैं सर पहला क्वेश्चन। सर 10 वर्ष पहले ए और बी की उम्र का अनुपात तीन अनुपात दो था, तीन अनुपात दो था। 10 वर्ष पहले ए और बी की उम्र का अनुपात, 10 साल पहले की बात हो रही है, 10 साल पहले की बात हो रही है सर, 10 साल पहले की बात हो रही है। जल्दी से उड़ाओ इस क्वेश्चन को। 10 साल के बाद चार अनुपात तीन हो जाएगा। 10 साल के बाद उनकी उम्र का अनुपात 10 साल के बाद हो जाएगा तीन, चार अनुपात तीन। कुछ नहीं करना होता, सिर्फ तीन से चार, दो से तीन, एक का डिफरेंस आ रहा है, एक का चार में से तीन गया एक, तीन में से दो गया एक, डिफरेंस कितने का आ रहा है, एक का। यहां डिफरेंस दस साल पहले दस साल बाद, तो डिफरेंस आ रहा है बीस साल का। रेशियो का डिफरेंस आ रहा है एक, उम्र का अंतर आ रहा है बीस, दस साल पहले दस साल बाद, तो एक का मान बीस है, एक का मान बीस है तो डेटा बीस गुना हो रहा है, तो तीन का बीस गुना कितना हो गया बोलो जरा, साठ। लेकिन ये जो उम्र है ये दस साल पहले की उम्र है, इसलिए मुझे यहां पे दस जोड़ना पड़ेगा। इसका मतलब वर्तमान में आने के लिए मुझे सत्तर पर टिक करना होगा। मुस्कुराइए और जल्दी से मुस्कुरा के फोटो लीजिए, क्योंकि मैं ज्यादा टाइम बिगाड़ने के मूड में नहीं हूं। आगे चलेंगे, ज्यादा टाइम बिगाड़ने के मैं बिल्कुल भी मूड में नहीं हूं। बहुत जल्दी से आप फोटो खींच लीजिए। दोस्तों ये यूट्यूब की class है, मैं चाहूं तो तुम्हारे साथ बातें बना सकता हूं, मैं तुम्हारे साथ चाहूं तो चुटकुले और शेर शायरी की लाइन लगा सकता हूं। जी नहीं, क्योंकि एक घंटे की ये class होती है और आज तो मैं बड़ी class लेने की कोशिश करूंगा। हमको सिर्फ पढ़ना है, सिर्फ सीखना है। अगला क्वेश्चन मैं लेकर के आ रहा हूं, शानदार क्वेश्चन, फोटो ले लिया है, नोट्स बनाने हैं, फोटो ले लें। दोस्तों सबको नोट्स बनाने हैं, बार बार कह रहा हूं, नोट्स के बिना कुछ नहीं होगा, नोट्स जरूर बनाते हुए चलें। अगला क्वेश्चन मैं स्क्रीन पर लेकर के आ रहा हूं। जी हां दोस्तों, ये प्यारा सा क्वेश्चन आपको कुछ समझाएगा, ये प्यारा सा क्वेश्चन आपको कुछ समझाएगा। सर देखिए जरा, दो संख्याएं उनतीस अनुपात बीस के अनुपात में है, सुनना सर, दो संख्याएं, पहली संख्या दूसरी संख्या, इनका जो अनुपात है वो सर उनतीस अनुपात बीस है, उनतीस अनुपात बीस है। और वो कह रहा है प्रत्येक संख्या को 420 करने पर अनुपात सत्रह अनुपात ग्यारह हो जाता है, सत्रह अनुपात ग्यारह हो गया। यदि प्रत्येक संख्या में से हम 420 कम करें, इसमें से भी 420 घटाएं, यदि हम इसमें से भी 420 घटाएं, इसमें से भी 420 घटाएं, तो अनुपात ये आ जाता है। अब आपको ये देखना है, मेरी बात को सुनना, इसमें से 420 घटाएंगे तो ये आएगा, लेकिन आपको क्या करना है, मेरी बात को जरा सुनना ध्यान से। सर 29 में से 17 को घटाएं, 29 में से 17 को घटाएं तो सर 12 आ रहा है, और 20 में से 11 को घटाएं तो 9 आ रहा है। डिफरेंस अलग अलग आ रहा है। सर 29 में से 17 को घटाएं तो 12, 20 में से 11 को घटाएं तो 9, डिफरेंस अलग अलग आ रहा है। जब ये डिफरेंस अलग अलग आए, जब ये डिफरेंस अलग, 29 में से 17 को घटाएंगे 12 आ रहा है, 20 में से 11 घटा रहे हैं तो 9 आ रहा है, गलत आ रहा है, अलग अलग डिफरेंस आ रहा है। तो इसको सही कर लो। कैसे सही करो सर, अब कैसे क्या करना है, देखो सुनना, इनका डिफरेंस 9, इसका डिफरेंस कितना है बोलो जरा, इसका डिफरेंस कितना है जल्दी बताओ, बोलो जरा छह। बात क्लियर हो गई, इसका डिफरेंस छह है। अब आप लोग क्या करो, तीन तिया नौ और तीन दूनी छह, इस दो की मल्टीप्लाई इसमें और इस तीन की मल्टीप्लाई इसमें। अरे बोलो हाँ या ना, कुछ तो बोलो, कुछ तो हाँ ना का जवाब दो कम से कम। समझ में आया मैंने क्या बोला, क्या समझाया मैंने? इसका डिफरेंस नौ, इसका डिफरेंस छह, तीन तिया नौ, तीन दूनी छह, इस दो की मल्टीप्लाई ऊपर, तीन की मल्टीप्लाई नीचे, उनतीस दूनी अट्ठावन हो गया ये, और ये बीस दूनी चालीस हो गया, समझ रहे हो? और ये हो गया सत्रह ती इक्यावन, और ये हो गया ग्यारह इति तैंतीस। अब मुझे बताओ भैया, मुझे ये बताओ जल्दी से डिफरेंस कितने का आ रहा है, इसमें से कितना घटा रहे हो आप, अट्ठावन में से कितना घटाऊं कि इक्यावन आ जाए, बोलो जल्दी से सात। और चालीस में से कितना घटाऊं कि सर तैंतीस आ जाए, तो भी आप बोलेंगे गुरुजी सात, सात। चालीस में से तैंतीस घटाओ सात, अट्ठावन में से इक्यावन घटाओ सात, और सात का मान तो चार सौ बीस है क्वेश्चन में, चार सौ बीस, समझ में आ गया। तो एक का मान कितना आ गया, एक का मान कितना आ गया सर साठ, एक का मान साठ। हमसे बोल रहा है कि इनका डिफरेंस बताओ, इनका डिफरेंस कितने का है सर, इनका डिफरेंस अट्ठारह है, डिफरेंस अट्ठारह है। बात क्लियर हो गई। संख्याओं के बीच का अंतर बताना है, समझ में आ रहा है ना, बात क्लियर हो गई, समझ में आ रहा है। संख्याओं के बीच का अंतर आपको बताना है, लेकिन सुन लो कौन सी संख्या, जो स्टार्टिंग वाली जो संख्या थी, इनका जो डिफरेंस है वो 18 यूनिट है। एक का मान 60 तो 18 का मान कितना हो गया 1080। This is the answer. बहुत प्यारा सा क्वेश्चन, सबको समझ में आ गया, क्योंकि आज मैं उड़ाऊंगा धुआं। आज होंगे बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन होंगे, आज आसान क्वेश्चन नहीं होंगे, सही है ना, बात क्लियर हो गई। आगे चलना होगा, सबको समझ में आया, मुस्कुराइए जल्दी से, आया समझ में, और लीजिए इसका फोटो मुस्कुरा करके, क्योंकि आज मैं कराऊंगा अच्छे क्वेश्चन, आज मैं कराऊंगा बेहतरीन बेहतरीन सुंदर सुंदर क्वेश्चन आज होंगे। आगे चलना होगा मुझे तुरंत, समझ में आ गया, बात क्लियर होगी। सर संडे को जो फलूदा खिलाया था बहुत ही टेस्टी था। अरे हमने तो कोई फलूदा नहीं खिलाया, तुम कैसी बात कर रहे हो, हमने कौन सा फलूदा खिला दिया। ये क्वेश्चन करेंगे बहुत जल्दी से, ये क्वेश्चन स्पीड के साथ सारे बच्चों को करना है। सर वर्तमान में ए और बी की प्रेजेंट जो उम्र है, ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात छह अनुपात पांच है। The ratio of present age, वर्तमान उम्र का अनुपात पांच अनुपात छह है।
चार साल पहले ये पांच अनुपात चार था, चार साल पहले पांच अनुपात चार था, पांच अनुपात चार था, चार साल पहले, चार साल पहले की बात हो रही है। समझ में आ गया? सुन लो बात, समझ में आ गया। चार साल पहले ए और बी की उम्र का अनुपात पांच अनुपात चार था, वर्तमान में छह अनुपात पांच है। वो कह रहा है बारह साल के बाद, अब से बारह साल के बाद ए और बी की उम्र का अनुपात क्या होगा? सुनेंगे ध्यान से। सर यदि हम छह में से पांच घटाएंगे तो एक आएगा, पांच में से चार घटाएंगे तो भी एक आएगा। डिफरेंस एक का आ रहा है, छह में से पांच जाएगा एक, पांच में से चार जाएगा एक, पांच और एक छह, चार और एक पांच, एक का गैप आ रहा है। और यहां चार साल पहले, तो यहां चार साल का गैप आ रहा है। समझ में आ गया, बात क्लियर हो गई। और हमसे कह रहा है सर बारह साल के बाद, बारह साल के बाद, बारह साल की बात कर रहा है कि बारह साल के बाद उनकी उम्र का अनुपात क्या होगा, बारह साल बाद। तो तुमको ये सोचना है कि सर एक का मान चार है तो तीन का मान बारह साल, तो बारह साल का मतलब तीन यूनिट है, तो इसमें तीन जोड़ेंगे तो नौ आएगा और इसमें तीन जोड़ेंगे तो आठ आएगा। मेरा आंसर आ गया नौ अनुपात आठ। अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बढ़ रहा हूं, आंसर आ गया नौ अनुपात आठ। सबको समझ में आ रहा है? सबको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है? डिफरेंस कितने का आ रहा है? एक का। एक का मान यहां डिफरेंस कितने का है? चार का। एक का मान चार। हमसे कह रहा है बारह साल आगे जाओ, बारह साल, तो भैया एक का मान चार है तो तीन की गुणा कर दें बारह, तीन की गुणा बारह साल का मतलब तीन यूनिट, बारह साल, बारह साल का मतलब तीन यूनिट, इसमें तीन जोड़ो नौ, इसमें तीन जोड़ो आठ, आंसर आ गया। जल्दी से फोटो ले लो, समझ में आ गया? बहुत सुंदर, अद्भुत। इस class की सिर्फ यही एक विशेषता है, इस class की सिर्फ यही विशेषता है कि इस class में सिर्फ ओनली सिर्फ पढ़ाई होती है। इस class में कभी कोई बकवासबाजी नहीं होती, इस class में कभी डायलॉगबाजी नहीं करता हूं, सिर्फ पढ़ाने आता हूं। समझ आ रहा है? आगे चलते हैं अगला क्वेश्चन, और सिर्फ आप लोग पढ़ाई पर है ना, बात क्लियर हो गई। आगे चलेंगे नेक्स्ट एक और क्वेश्चन की तरफ। एक और क्वेश्चन, शर्मा जी इतना मत पढ़ाइए आप, भाई हम बच्चों को पढ़ाएंगे और तब तक पढ़ाएंगे जब तक हमारे बच्चों का सिलेक्शन नहीं होगा। हम तुम्हें बताएं, ये क्वेश्चन देखेंगे, हम पढ़ाते रहेंगे, पूरी जान लगा देंगे। सर वर्तमान में पिता की उम्र बेटे की उम्र का तीन गुना है। वर्तमान में पिता की उम्र बेटे की उम्र का तीन गुना है, बेटे की उम्र का तीन गुना है। वर्तमान में पिता की उम्र बेटे की उम्र का तीन गुना है।
पंद्रह साल के बाद पिता की उम्र बेटे की उम्र का दो गुना हो जाएगी। पंद्रह साल के बाद, आफ्टर फिफ्टीन ईयर, पंद्रह साल के बाद, पंद्रह साल के बाद क्या होगा? पिता की उम्र बेटे की उम्र का दो गुना हो जाएगी। पिता की वर्तमान उम्र बताइए। अब डिफरेंस देखना, तीन में से दो गया एक और एक में से एक गया जीरो, ये तो गड़बड़ है। आपको ये बात समझनी है कि सर यहां गड़बड़ है। गड़बड़ ये है कि सर तीन डिफरेंस लो, तीन में से दो गया एक, एक में से एक गया जीरो, सर डिफरेंस कुछ अलग अलग आ रहा है, डिफरेंस डिफरेंस अलग अलग आ रहा है, तो गड़बड़ तो है मामला। सही कर लो इसको, सही कर लो, डिफरेंस अलग अलग आ रहा है। क्या करें गुरुजी, अब क्या करो, इसका डिफरेंस तो सर दो है और इसका डिफरेंस एक है, तो इस एक की मल्टीप्लाई तो ऊपर कर दो और इस दो की मल्टीप्लाई नीचे कर दो। बोलो हाँ या ना? सही है भैया, इस एक की मल्टीप्लाई ऊपर और दो की मल्टीप्लाई नीचे। अब मुझे यह बता दो कि अब डिफरेंस कितना आ रहा है। सर चार में से तीन जाएगा एक, दो में से एक जाएगा एक, अब सही आ रहा है। इसमें से इसको घटाओ, डिफरेंस एक आ रहा है, और यहां डिफरेंस पंद्रह साल वर्तमान और पंद्रह साल, तो पंद्रह साल का डिफरेंस आ रहा है। तो एक यूनिट का मतलब पंद्रह साल है, एक यूनिट का मतलब पंद्रह साल है। पिताजी की वर्तमान उम्र बताओ, एक का मान पंद्रह, तो तीन यूनिट का मान जो आएगा मतलब कितना हो जाएगा, पैंतालीस साल। एक का मान पंद्रह तो तीन का मान पैंतालीस, डेटा हो जाएगा पंद्रह गुना। तो सर मेरा आंसर तो आ गया, पिताजी की वर्तमान उम्र पैंतालीस साल है, पिताजी की वर्तमान उम्र पैंतालीस साल है। धीरे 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 लेवल बढ़ाएंगे। बहुत सारे बच्चों की डिमांड आ रही है गुरुजी लेवल बढ़ाओ, और भाई बात भी सही है, क्योंकि वो बच्चे पुष्पेंद्र शर्मा के बच्चे वो लेवल के लिए आते हैं, उनको पता है कि अच्छा लेवल पढ़ाएगा ये इंसान, नाम पुष्पेंद्र शर्मा है, धुआं उड़ा देता हूं, ऐसा कंटेंट रखता हूं। धीरे धीरे अब लेवल बढ़ाएंगे, धीरे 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 हम लेवल को बढ़ाते हुए चलेंगे, है ना। आगे चलते हैं सर, अगला क्वेश्चन देखेंगे हम। आंसर पैंतालीस आ गया, सही है। फोटो ले लेना आप लोग, देखो आप ना फोटो नहीं लेते ना, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। आप फोटो लीजिए और जब तक तुम फोटो लोगे नहीं ना तब तक नोट्स बनेंगे नहीं, जब तक फोटो लोगे नहीं तब तक नोट्स बनेंगे नहीं, ये सबसे बड़ी दिक्कत है। अगला क्वेश्चन देखेंगे सर, एक और क्वेश्चन, धीरे धीरे लेवल बढ़ाऊंगा, अभी तुम रुक जाओ, लेवल तो तुम अभी देखना। आगे चलो भैया। सर आदमी की वर्तमान उम्र उसकी दस वर्ष पहले की उम्र का डेढ़ सौ परसेंट है। सर यहां तो प्रेजेंट उम्र और 10 वर्ष पहले की उम्र, 10 वर्ष पहले, समझ में आ गया सर? ये तो प्रेजेंट है और ये 10 साल पहले की है, और जो वर्तमान में जो उम्र है वो 150% है 10 साल पहले की उम्र का। मतलब यदि 10 साल पहले उम्र 100 थी तो अब 150 है। सर आदमी की वर्तमान उम्र 10 साल पहले की उम्र का 150% है, तो 5 दूनी 10, 5 तिया 15। तो आप मुझे ये बताओ यहां पे डिफरेंस कितने का आ रहा है? एक का। और यहां डिफरेंस कितने का आ रहा है? यहां वर्तमान उम्र 10 साल पहले की उम्र, तो यहां अंतर आ रहा है 10 साल। एक का मान 10, एक का मान 10। अरे बोलो हाँ या ना, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? बात क्लियर हो गई। एक का मान 10 है हमारा, तो ये गलत काट दिया ना मैंने, ये गलत काट दिया, ये होगा हमारा 5 तिया 15 और 5 दूनी 10। तो यहां डिफरेंस कितने का आ रहा है? एक का, और यहां डिफरेंस आ रहा है 10 का। तो एक का मान 10 साल, एक का मान 10, तो तीन का मान 30 साल। सर डेटा 10 गुना हो रहा है, तो आदमी की वर्तमान उम्र 30 साल है। आपको इस लाइन को पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसकी जरूरत नहीं है, यहीं से तुम्हारा काम हो गया कि गुरुजी आंसर 30 साल आ गया। समझ में आ रहा है? सभी लोगों का आंसर आया नहीं आया? आप परेशान मत हो, आज ही मैं इस चैप्टर को खत्म करके जाऊंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, कुछ भी हो जाए, मैं इसे पूरा करके जाऊंगा। सारे लोग फोटो खींचते रहो और एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, कोई भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। आप फोटो खींचते रहो, आगे चलना होगा सर अगले क्वेश्चन की तरफ। आपने फोटो खींच लेना है, आगे बढ़ेंगे सर। आसान है, इस स्टेटमेंट की कोई भी जरूरत नहीं है, आंसर सिर्फ एक स्टेटमेंट से हो गया। हमारा क्वेश्चन एक स्टेटमेंट से सॉल्व हो गया है। आप फोटो लेना तो नहीं भूल गए कहीं? आपने फोटो लेना तो नहीं भूला, क्योंकि आपको नोट्स बनाना है। फोटो लेना तो नहीं भूले आप लोग, आपको नोट्स बनाना है, इसलिए फोटो लेना बिल्कुल मत भूल जाना, सही है ना? बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर ज्योमेट्री पूरा, अरे मैं पढ़ाऊंगा यार, मैं पूरा कोर्स कराऊंगा, परेशान नहीं होना है। मेरे रहते हुए क्यों परेशान हो रहे हो? मैंने एक भी बार लाइक और शेयर के लिए बोला नहीं बोला ना? मैंने अपने बैच का प्रमोशन किया नहीं किया ना? पढ़ा रहा हूं भाई, ट्रस्ट मी, भरोसा रखिए। सिर्फ पढ़ाने पर ध्यान है मेरा पूरा, सिर्फ पढ़ाने पर मेरा पूरा पूरा ध्यान है। आगे चलेंगे सर, आगे बढ़ो सर। ये क्वेश्चन बात क्लियर हो गई। ये क्वेश्चन देखते हैं, बेहतरीन क्वेश्चन, मेरी बात को सुनेंगे, बहुत सुंदर क्वेश्चन है। कुछ लोग इसमें ट्रिक भी लगाते हैं, मैं बताऊंगा। सर यदि 10 अनुपात 13 क्रम से ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात है, ए की वर्तमान उम्र 10x और बी की वर्तमान उम्र 13x है, मैंने मान लिया ए की वर्तमान उम्र प्रेजेंट एज 10 और बी की जो है वो 13 है, समझ गए? मैंने मान लिया, ऐसा मैंने मान लिया, सुनते रहना।
वो कह रहा है दस साल पहले ए की उम्र और दस साल के बाद बी की उम्र का रेशियो आठ रेशियो पंद्रह होगा। सर दस साल पहले ए की उम्र और दस साल बाद बी की उम्र, ए में दस कम कर दो और बी में दस जोड़ दो, इनका जो रेशियो आएगा वो आठ अनुपात पंद्रह आएगा। सर वो कह रहा है ए और बी की वर्तमान उम्र का अनुपात दस अनुपात तेरह, ए की दस है तो बी की तेरह एक्स हो गई। और वो कह रहा है सर ए की दस साल पहले, ए में से दस घटाओ और बी की दस साल बाद बी में दस जोड़ो तो उसका रेशियो आठ अनुपात पंद्रह आएगा। और कुछ मत करो, ज्यादा बुद्धि का प्रयोग मत करो, क्रॉस मल्टीप्लाई। सर डेढ़ सौ एक्स माइनस डेढ़ सौ बराबर तेरह अट्ठे एक सौ चार प्लस अस्सी, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तिर्यक गुणा, इसे इधर ले आओ, फोर्टी सिक्स एक्स बराबर इसे इधर ले जाओ, जुड़ गया दो सौ तीस और ये कट गया तेईस दूनी छियालीस, दो से पांच बार एक्स बराबर आ गया पांच, इसको काट लो, एक्स का मान पांच आ गया, एक्स का मान पांच आ गया। हमसे यदि बोले भैया ए की वर्तमान उम्र बताओ, समझ में आ गया सर ए की जो वर्तमान उम्र होगी, सर ए की जो वर्तमान उम्र होगी एक्स का मान पांच है तो ए की तो पचास साल होगी, ए की तो पचास साल होगी। और गुरुजी जो बी की होगी एक्स का मान कितना है बोलो जरा, पांच है, एक्स का मान पांच, तेरह पंजे पैंसठ, ये ए की आ गई और ये बी की आ गई। लेकिन हमसे क्या बोल रहा है, हमसे बोल रहा है ए की उम्र के दस साल बाद और बी की दस साल पहले की उम्र का अनुपात बताओ। मुझे चाहिए ए की उम्र के दस साल बाद और ए की दस साल के बाद उम्र साठ साल का होगा और बी की दस साल पहले, इसमें दस घटाओ, समझ में आ गया। तो ए हो जाएगा दस साल के बाद साठ साल का और बी दस साल पहले पचपन साल का था, तो ये कट गया भैया पांच से, पांच एकन पांच, बारह अनुपात ग्यारह आ गया। तो इस प्रश्न का जो उत्तर है वो बारह अनुपात ग्यारह है। आगे बढ़ेंगे और सुंदर क्वेश्चन, धीरे धीरे देखो मैं आपको बताऊं, कुछ लोग तो ये बोलेंगे यार ये क्वेश्चन, ये टीचर ना इस क्वेश्चन को एक्स मान के कर रहा है, बोलेंगे बहुत सारे लोग। कुछ लोग तो इसमें क्रॉस प्रोडक्ट लगा देते हैं, यार ये भी तो सेम ही है, ये भी तो क्रॉस प्रोडक्ट है। कुछ लोग तो ये बोलेंगे कि यार ये टीचर ना बेसिक से बता रहा है, बेसिक से, जबकि ये बेहतरीन तरीका है, सबसे बढ़िया तरीका है इस क्वेश्चन को करने का। ज्यादा दिमाग लगाना नहीं है और आराम से हो जाएगा ये क्वेश्चन इस तरीके से। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? और ये तरीका आपके हमेशा काम आएगा। आगे चलेंगे, सही है। एक और क्वेश्चन, तो मेरी class को छोड़ना नहीं है, रोजाना आठ बजे आपको लाइव आना है। मेरी class छोड़ी समझ लो नुकसान हो जाएगा आपका। रोजाना आठ बजे मेरी class में आपको जुड़ना है। शर्मा जी आपका पढ़ाने का जो अंदाज है ना, मुझे लगता है कि आपको गॉड ने कुछ खोकर दिया है। तो दीपक सिंह जी बहुत बहुत धन्यवाद भाई। दीपक कितना प्यारा इन्होंने कमेंट किया, ये तो प्यार है आप लोगों का, है ना। दीपक जी बहुत बहुत धन्यवाद आपके इस कमेंट के लिए, मैं आपका आभार व्यक्त करता हूं कि आपने इतना, ये मेरा कॉन्फिडेंस बढ़ाया है ना। इतनी बड़ी बात जब बोलते हैं ना लोग, कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है मुझे। आगे चलेंगे तो आगे बढ़ेंगे, फोटो ले लो इसका। एक और क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, खतरनाक क्वेश्चन, आपका धुआं उड़ जाएगा इस क्वेश्चन में। देखते हैं जरा सर, इस क्वेश्चन को करेंगे। ए और बी की आयु का अनुपात पांच अनुपात एक्स है, बहुत बढ़िया बात है, पांच अनुपात एक्स है, धुआं उड़ जाएगा, ध्यान से सुनना। ए और बी की उम्र का अनुपात पांच अनुपात एक्स है। आगे क्या कह रहा है, आगे पढ़ के देखो क्या कह रहा है। वो ये कह रहा है भैया कि गुरुजी ए सी से 18 साल छोटा है, 9 साल के बाद सी 47 साल का होगा, 9 साल के बाद सी 47 साल का होगा। इसका मतलब अभी तो 38 साल का ही है ये, सी 38 साल का है। कैसे आया 38 साल? 9 साल के बाद सी 47 साल का होगा। After 9 year C will be 47 years old. 9 साल के बाद होगा 47 साल का, तो अभी कितने साल का है? 38 साल का है। और हमको पता है ए सी से 18 साल छोटा है, तो इसका मतलब ए कितने साल का हो गया? 20 साल का। ए सी से 18 साल छोटा है। और वो ये भी कह रहा है कि ए और बी के बीच अंतर सी की उम्र के बराबर है। इनके बीच में जो डिफरेंस है ना, इनके बीच में जो डिफरेंस है वो सी की उम्र के बराबर है। मैं अभी बता रहा हूं, सुनना। ए की जो उम्र है वो 20 साल है, बहुत अच्छी बात है, 20 साल है ए की उम्र, और ए और बी के बीच में जो डिफरेंस है ना वो सी की उम्र के बराबर है। मतलब भैया यहां 38 साल का डिफरेंस आएगा, तो जो बी होगा वो 58 साल का होगा। नहीं आई बात समझ में? दोबारा सुन लो, दोबारा से एक बार फिर सुन लो। 9 साल के बाद सी 47 साल का होगा, इसका मतलब अभी 38 साल का है। और जो ए है वो सी से 18 साल छोटा है, ए सी से 18 साल छोटा है, इसका मतलब ए 20 साल का हो गया। ए 20 साल का है, ए और बी की उम्र में जो अंतर है वो 38 साल का है, वो सी के बराबर है। इनका जो डिफरेंस है ना ए और बी की उम्र के बीच में, वो सी की उम्र के बराबर है। डिफरेंस इनका 38 साल ही है, इसमें 38 जोड़ो तो 58 आ गया। बात क्लियर हो गई। अब मुझे ये बताओ सर, 20 से 5 मतलब डिवाइड बाई कितना हो रहा है? 4, डिवाइड बाई 4, तो 58 से x पर जाने के लिए क्या करना होगा? डिवाइड बाई 4। 20 से 5 बनाना है तो डिवाइड बाई 4, 58 से x बनाना है डिवाइड बाई 4, इससे 58 को 4 से डिवाइड कर दो, चार एकन चार, चार चौक सोलह, चार पंजे बीस। सर 20 से 5 बनाना है डिवाइड बाई 4, अट्ठावन से x बनाना है डिवाइड बाई 4, अट्ठावन को 4 से डिवाइड कर दो तो x का मान आ जाएगा 14, 14.5। बेहतरीन क्वेश्चन, आखिर क्यों ना कराऊं, ऐसा कैसे हो सकता है, ऐसा कैसे संभव है कि मैं अच्छे अच्छे क्वेश्चन नहीं कराऊंगा? How it is possible, ये हो ही नहीं सकता है। कितना प्यारा क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन, बेहतरीन क्वेश्चन, सुंदर है ये क्वेश्चन। तो देखते हैं जल्दी से, आप लोग इस क्वेश्चन को लिख लो। और घड़ी में बज रहे हैं फिलहाल 8:30 और इस समय लगभग लगभग 470 के आसपास बच्चे हमें देख रहे हैं। नोट्स बनाते रहिए, बेहतरीन तरीके से आप लोग पढ़ते रहिए, पढ़ाता रहूंगा, है ना। आगे चलते हैं सर और आगे बढ़ेंगे। और आंसर आया सर 14.5 इस क्वेश्चन का आंसर है। और आज मैं इसे खत्म करके ही जाऊंगा। आज जो एज नाम का चैप्टर है वो खत्म करके ही मैं जाऊंगा। समझ में आ गया? तो सिद्धांत बोले भाई शेयर और लाइक करो। भाई ये बच्चे शेयर लाइक पर भरोसा ही नहीं करते हमारे बच्चे। अरे हर बच्चा एक एक बार भी शेयर करे ना तो बिल्कुल मजा आ जाए। समझ में आ गया? नहीं? आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे। समझ में आया? एक और क्वेश्चन भाई, बड़ा सुंदर क्वेश्चन है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। आज ये चैप्टर मैं पूरा कर दूंगा, सभी बच्चे सुन लो। वो कह रहा है कि सर हरीश और सीमा की उम्र का गुणनफल 240 है। The product of age of Harish and Seema is 240 year. Harish और सीमा की उम्र का गुणनफल 240 वर्ष है, 240 है। अभी बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन बाकी है, अभी जाना नहीं है। बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन अभी बाकी है, अभी देखो थोड़ी देर में। हरीश और सीमा की उम्र का गुणनफल 240 वर्ष है। सीमा की उम्र का 2 गुना हरीश की उम्र से 4 वर्ष अधिक है। सीमा की उम्र का 2 गुना हरीश की उम्र से 4 वर्ष अधिक है। सर वो कह रहा है the twice of the age of Seema is more than the age of Harish by 4 year. Seema की उम्र का 2 गुना हरीश से 4 वर्ष अधिक है। हमसे बोल रहे सर सीमा की उम्र बताओ, सीमा की वर्तमान उम्र हमको बतानी है, तो कैसे करें? सर एक बात बताओ, सीमा, तो सर एक काम करो ना, यहां से सर एस का मान कितना आएगा, एस का मान, एस का मान यहां से, मेरी बात को सुनना, सीमा की उम्र निकालनी है तो सर आप एक काम करो, एच का मान यहां से एच का मान निकालो 240 बटा एस प्लस 4। नहीं आया क्या समझ में? मुझे ये बताओ, आई बात समझ में नहीं? भाई यहां से एच का मान निकाल के यहां से एच का मान यहां पे चिपका दो, एच का मान इसमें रख दो बस। अब मुझे ये बताओ मैं एस का मान क्या रखूं कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाए। तो आप बोलोगे गुरुजी एस का मान तो 12 रख दो। कैसे? बाई ऑप्शन, बाई ऑप्शन सर एस का मान क्या रखूं? देखो बारह दूनी चौबीस, बारह रखोगे बीस और चार चौबीस। एस का मान बारह बाई ऑप्शन, जिससे कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड बराबर हो जाए, तो एस का मान बारह रखना पड़ेगा। तो सीमा की उम्र बारह साल है। कितना प्यारा क्वेश्चन है, सीमा की उम्र बारह साल है। अपनी कॉपी में लिख लो। देखो मैं चाहूं ना तो आपको बैंकिंग के क्वेश्चन कराने लग जाऊं, बैंकिंग के क्वेश्चन आपको लगेगा यार बहुत हाई लेवल के क्वेश्चन करा रहा है ये टीचर, लेकिन वो क्वेश्चन पेपर में नहीं आते, आपके किसी भी पेपर में नहीं आते, किसी भी पेपर में। जो बैंक वाले क्वेश्चन में कराने लग जाऊं, एक से एक टिपिकल क्वेश्चन में कराने लग जाऊं ना, वो नहीं आएंगे और उसका हमें कोई फायदा मिलेगा नहीं। और मैं गारंटी से कह रहा हूं पेपर में यहीं से क्वेश्चन आपको मिल जाना है। आगे चलेंगे भाई, अगला क्वेश्चन देखेंगे जरा, अगला क्वेश्चन समझ में आ रहा है? एक और क्वेश्चन देखेंगे, इसे तो बाद में करेंगे। ये क्वेश्चन जल्दी से बताओ, बहुत जल्दी, बहुत जल्दी से बताएंगे इस क्वेश्चन को, बहुत जल्दी से। वर्तमान में पिता और बेटा, फादर, फादर और बेटा, इनकी उम्र का अनुपात पांच अनुपात दो है। यदि उनकी उम्र का अंतर सत्ताईस साल है तो छह साल के बाद पिता की उम्र कितनी होगी? इनकी उम्र का डिफरेंस तीन यूनिट और तीन का मान कह रहा है भैया सत्ताईस साल है। बड़ा घटिया क्वेश्चन है भाई ये तो। तीन का मान सत्ताईस तो एक का मान नौ साल, और एक का मान नौ साल तो भैया पांच का मान कितना हो गया पैंतालीस साल। डेटा नौ गुना हो रहा है, नौ गुना कर दो, लेकिन ये तो प्रेजेंट है, वर्तमान उम्र है। छह साल के बाद पूछ रहा है, पिताजी इक्यावन साल के हो जाएंगे, पिताजी इक्यावन साल के हो जाएंगे भाई साहब छह साल के बाद पिताजी इक्यावन साल के हो जाएंगे, फादर इक्यावन साल के हो जाएंगे पिताजी। समझ में आया? कितना आसान क्वेश्चन है बोलो। ये क्वेश्चन किसको समझ में नहीं आया बताओ यार, ये तो कोई क्वेश्चन है, कितना आसान क्वेश्चन है। अब आप मान लो ये भी समझ में नहीं आया तो फिर तो मामला ही खराब हो जाएगा। इतने आसान क्वेश्चन यदि हमारे बच्चों को समझ में नहीं आए दिक्कत हो जाएगी भाई, है ना? समझ रहे हैं ना आप बात को? आगे चलते हैं, मेरी बात को समझ गए आप लोग? क्लियर हुई बात? नहीं हुई तो आंसर आएगा इक्यावन साल। आगे चलेंगे भाई, फोटो ले लो, कहते कहते चिल्लाते चिल्लाते परेशान हो गया, फोटो लेते रहो, नोट्स बनाने हैं, नोट्स बनाने बार बार बोल रहा हूं। सारे बच्चे शेयर करो पहले तो, सारे बच्चे शेयर और लाइक ठोको, सारे बच्चों को ठोकना है शेयर और लाइक, समझ में आ गया? हर बच्चा लाइक और शेयर ठोकेगा, तुम लोग ना इतने ये भी नहीं है कम से कम इतनी हेल्प करें सारे बच्चे, समझ में आया नहीं? आगे चलेंगे जल्दी से, ले लिया फोटो, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे। सही है भाई, यदि मान लो कोई क्वेश्चन समझ में ना भी आए ना तो कोई दिक्कत नहीं है, बाद में वीडियो को देख लो, कोई दिक्कत नहीं है। भाई साहब बेहतरीन क्वेश्चन है, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन, बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन, अल्टीमेट क्वेश्चन है। आप देखना कितने बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन है। बादशाह बोल रहे हैं सर पिछले क्वेश्चन को रिपीट कर दो, बादशाह बाद में देख लेना है ना वीडियो को, तो इस वीडियो को बैक करके तुम दोबारा देख लेना है ना, तो आपको क्लियर हो जाएगा। आगे चलते हैं, जरा देखो, पांच वर्ष पहले, सुनेंगे सभी बच्चे ध्यान से, पांच वर्ष पहले राम की उम्र उस समय की श्याम की उम्र का एक तिहाई थी। समझ में आ गया? चलो बड़ी आसान बात है, बोलो हाँ या ना। सर पांच साल पहले राम की उम्र, ये तो राम हो गया और ये श्याम हो गया। पांच साल पहले राम की उम्र, भैया 2018 मेंस का क्वेश्चन है, 2018 का क्वेश्चन है, मुझे लग रहा है, पता नहीं, देख ले रहा हूं मैं, 2018 का ही लग रहा है। पांच साल पहले राम की उम्र श्याम की उम्र का एक तिहाई थी। एक तिहाई का मतलब ये हो गया भैया कब? पांच साल पहले। सही, अच्छी बात है। राम की छह वर्ष के बाद की उम्र तथा श्याम की दस वर्ष के बाद की उम्र का अनुपात एक अनुपात दो होगा। मैंने अभी अभी बोला, ध्यान से सुनना। सर वो क्या कह रहा है? राम की छह वर्ष बाद तथा श्याम की दस साल के बाद की उम्र का अनुपात एक अनुपात दो होगा। अच्छी बात है। मान लिया राम की उम्र वन एक्स, श्याम की उम्र थ्री एक्स। सुनते रहना। सर सबसे पहले तो एक काम करो, सर ये पांच साल पहले की उम्र है, ये पांच साल पहले की उम्र है, इसमें भी पांच जोड़ो, इसमें भी पांच जोड़ो। सर है ना, ये पांच साल पहले की उम्र है, इसमें भी पांच जोड़ो, इसमें भी पांच, ये आ गई वर्तमान उम्र, ये आ गई हमारी वर्तमान उम्र, प्रेजेंट एज आ गई। उसके बाद क्या कह रहा है? उसके बाद ये कह रहा है राम की छह साल के बाद राम में छह जोड़ दो, राम में छह जोड़ दो और श्याम की दस साल के बाद श्याम में दस जोड़ दो, और अब जो आएगा वो एक अनुपात दो आएगा। हो गया क्वेश्चन। और ये ऐसा तरीका है, इतना बढ़िया तरीका है, सारे क्वेश्चन हो जाएंगे और जल्दी हो जाएंगे। ये नहीं कि बहुत टाइम लगेगा, जल्दी कर लोगे आप लोग इन क्वेश्चनों को। अब देखो जरा ध्यान से कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। मल्टीप्लाई कराओ सर, टू एक्स प्लस बाईस, पांच और छह ग्यारह दूनी बाईस बराबर थ्री एक्स प्लस पंद्रह। ये इधर आ गया तो ये आ गया एक्स बराबर सात, एक्स का मान सात आ गया। और वो हमसे बोल रहा है एक्स का मान सात है, और तुमको पता है वर्तमान उम्र कितनी है, एक्स का मान यदि सात है तो श्याम की बात कर रहा है, श्याम की जो उम्र है एक्स का मान तो सात है, सात तिया इक्कीस। ये उम्र कब की है पता है आपको? ये उम्र कब की है? ये उम्र सर पता है पांच साल पहले की है, तो पांच जोड़ दो तो ये वर्तमान उम्र आ गई, प्रेजेंट आ गई, नहीं आ गई। और हमसे बोला नहीं गुरुजी तीन साल पहले की उम्र बताओ, तीन साल पहले की मतलब तीन और घटा दो, बोलो हाँ या ना। तो कितना आ गया, पांच में से तीन गया दो, इक्कीस और दो तेईस आ गया। तो श्याम की जो उम्र है तेईस साल होगी उस टाइम पे। तो मेरे प्रश्न का उत्तर आया तेईस साल। समझ रहे हो नहीं? मैं बार बार कह रहा हूं, कैसा भी क्वेश्चन आ जाए, कैसा भी। कुछ लोग तो ये कहेंगे, मैं आपसे फिर कह रहा हूं, लोगों का काम है कहना, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों के कहने पर मत जाओ।
बर्बाद हो जाओगे आप। आप मेरी बातों को सुनो बस ध्यान से। क्या कहा मैंने, पांच साल पहले राम उस समय की, राम की उम्र उस समय की श्याम की उम्र का एक तिहाई थी, मतलब एक थी तो श्याम की तीन थी, तो वन एक्स और थ्री एक्स मान लो पांच साल पहले, वन एक्स और थ्री एक्स, पांच साल पहले की उम्र है, इसमें भी पांच जोड़ो इसमें भी पांच जोड़ो, वर्तमान आ जाएगी प्रेजेंट उम्र। फिर कह रहा है राम की छह साल के बाद श्याम की दस साल के बाद, राम में छह श्याम में दस, उसका अनुपात होगा एक अनुपात दो, तो एक अनुपात दो क्रॉस मल्टीप्लाई, एक्स का मान सात आ गया, एक्स का मान सात, सात तिया इक्कीस, ये जो उम्र है इक्कीस साल, ये पांच साल पहले की उम्र है, तो इसमें पांच और जोड़ दो, वर्तमान तीन साल पीछे की पूछ रहा है, तीन घटा दो तेईस आ गया। ले लो फोटो इसका, जल्दी से फोटो खींचो, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है? बहुत सारे बच्चे ना ये बोल रहे हैं कि सर, बहुत सारे बच्चे ना ज्योमेट्री के बारे में बोल रहे हैं, ज्योमेट्री में कराऊंगा, अब बिल्कुल परेशान ना हो, बस जल्दी में ही कराऊंगा, है ना। आज इसको खत्म कर दें, उसके बाद फिर से ज्योमेट्री पढ़ेंगे, बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं बार बार आपसे कह रहा हूं ज्योमेट्री हम पूरी पढ़ाएंगे, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। कोई बच्चा ये ना सोचे कि सर ज्योमेट्री क्यों नहीं पढ़ा रहे, क्या रीजन है, तो बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है। और मेरे होते हुए यार कैसे परेशान हो जाओगे तुम, है ना, कैसे परेशान हो जाओगे जल्दी बताओ, ऐसे कैसे हो जाएगा कि तुम मेरे होते हुए परेशान हो जाओगे। बेहतरीन क्वेश्चन, बड़ा शानदार क्वेश्चन लाया हूं भाई साहब, बहुत ही खूबसूरत क्वेश्चन, सही है ना। ये क्वेश्चन करेंगे बहुत जल्दी से, बहुत जल्दी से। अब आप ये क्वेश्चन करके बताएंगे, जल्दी बताओ। पिता की उम्र अपनी पुत्री की उम्र से तीन गुना अधिक है। अच्छा जी भैया, ये तो पिताजी हो गए और ये उनकी पुत्री हो गई, और वो कह रहा है कि पिता की उम्र पुत्री की उम्र से तीन गुना अधिक है, मतलब तीन ज्यादा है। नहीं आया समझ में? देखो यदि ऐसा होता पिता की उम्र पुत्री से थ्री, थ्री टाइम से तीन गुना है तो ऐसे रहेगा, लेकिन तीन गुना अधिक है, तीन जोड़ो इसमें मतलब चार है। समझ में आ गया? ये जो बात हो रही है कब की बात हो रही है? ये प्रेजेंट की बात हो रही है, तीन गुना अधिक, इस तीन गुना अधिक, यदि तीन गुना होती तो ये होगा तीन गुना है, तीन गुना अधिक है, थ्री टाइम्स मोर है, इसमें तीन जोड़ो तो फिर ये हो जाएगी। समझ में आया? आगे चलेंगे। पांच वर्ष के बाद उसकी उम्र पुत्री की तीन गुना होगी। पांच साल के बाद पिताजी की उम्र पुत्री की उम्र का तीन गुना होगी। पांच साल के बाद, पांच साल के बाद हमसे कह रहा भैया पांच साल के बाद की बात कर रहा है वो, कि पांच साल के बाद होगा ऐसा। पांच साल के बाद पिता की उम्र पुत्री की उम्र का तीन गुना होगी। सही है ना? चलो आगे देखते हैं। अब मुझे एक बात बताओ यार, एक बात बताओ, डिफरेंस लेना, चार में से तीन गया, चार में से तीन जाएगा तो एक, एक में से एक जाएगा जीरो। डिफरेंस देखो, डिफरेंस, डिफरेंस तो गड़बड़ आ रहा है, यहां एक आ रहा है, यहां जीरो आ रहा है। डिफरेंस जब अलग अलग आए हमें थोड़ी सी मेहनत करनी है। क्या करना है? इसका डिफरेंस तीन है, इसका डिफरेंस दो है, इस दो की मल्टीप्लाई तो ऊपर कर लो और इस तीन की मल्टीप्लाई नीचे कर लो, और जब ऐसा कर लोगे तो आपका डिफरेंस सेम बन जाएगा। देखो कैसे, नौ, नौ में से आठ गया एक, तीन में से दो गया एक, डिफरेंस एक आ रहा है। इसमें से आठ और एक नौ, दो और एक तीन, डिफरेंस एक का आ रहा है। और यहां पांच साल बाद, तो यहां कितने का आ रहा है, पांच साल का। नहीं है क्या समझ में? यहां डिफरेंस पांच साल का आ रहा है, एक का मान पांच। और हमसे कह रहा है वो कि भैया ध्यान से सुनना, तो आगे और पांच साल बाद, और पांच साल बाद, इससे भी आगे चलो, और पांच साल आगे चलो, पांच साल और आगे बढ़ो, अभी वो कह रहा है और पांच साल आगे जाओ, तब पिता और पुत्री की उम्र का अनुपात क्या होगा। और पांच साल आगे बढ़ो, अभी वो कह रहा है और आगे बढ़ो, पांच साल और आगे बढ़ो, इससे और आगे बढ़ो, तो पांच साल का मतलब है एक यूनिट, पांच साल का मतलब एक यूनिट है, इसमें एक जोड़ो नौ और एक दस, इसमें जोड़ो पांच साल का मतलब है एक यूनिट, इसमें एक जोड़ो तो चार। तो हम बोलेंगे सर दो पंजे दस और दो दूनी चार, मतलब कितना गुना हो गया सर, ये ढाई गुना हो गया, ढाई गुना, इसका ढाई गुना, तो आंसर आएगा सर इससे आगे पांच साल जाओगे तो पिता की उम्र पुत्री की उम्र का ढाई गुना होगी। तो सर मेरे प्रश्न का उत्तर ढाई गुना आ गया, ढाई गुना। समझ में आ रहा है? बोलो हाँ या ना? अरे बोलो हाँ या ना, कुछ तो बोलो। कितना प्यारा क्वेश्चन मैंने कराया है, कितना सुंदर क्वेश्चन है। आप बताओ है या बढ़िया क्वेश्चन नहीं है? भाई ये क्वेश्चन पेपर में आते हैं, आप पेपर उठा के देखिए, SSC का पेपर, UPSI का पेपर, CGL का पेपर, chsl का पेपर, सारे पेपर आप उठा करके देखिए, आप यकीन मानिए यही क्वेश्चन आते हैं। आप कोई भी पेपर उठा लीजिए, आप रेलवे का पेपर उठा लीजिए, एनटीपीसी का पेपर उठा लो, UPSI का पेपर उठा लो, कांस्टेबल का पेपर उठा लो, delhi police का पेपर उठा लो, समझ में आ गया? सिर्फ बैंकिंग को छोड़ करके, बैंक के पेपर में क्वेश्चन थोड़े अलग आते हैं, है ना? मैं पहले ही बता दे रहा हूं, ये नहीं है कि मैं ये झूठ बोल दूं तुमसे कि बैंकिंग में यही आते हैं, आते यही हैं, थोड़े से कुछ क्वेश्चन और अलग आते हैं। आगे चलेंगे भाई, बहुत सुंदर, बहुत अद्भुत है ना, सबको समझ में आया नहीं आया? प्यारा क्वेश्चन है या नहीं है? आगे चलेंगे एक और क्वेश्चन की तरफ, मुझे आगे बढ़ना होगा, अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे भैया। एक और क्वेश्चन जल्दी से जल्दी, सही है ना, ये क्वेश्चन करेंगे भैया, ये वाला क्वेश्चन देखो, प्यारे प्यारे क्वेश्चन ला रहा हूं, सारे पेपर के आए हुए क्वेश्चन, सारे पेपर के पूछे गए क्वेश्चन। आप ये क्वेश्चन करो सारे, ये वाला क्वेश्चन, और करना पड़ेगा अब भाई, बहुत देर हो गई, चैप्टर को खत्म करके ही जाऊंगा। मेरी बात को सुनेंगे। वो कह रहा है कि present, the present, at present the sum of age of A B C is 93 years. Sir present में जो ए बी सी है ना, ए बी सी, इनकी एज का जो सम है वो 93 इयर्स है, तीनों की उम्र को जोड़ेंगे तो। और ये कौन सा है, प्रेजेंट की बात कर रहे हैं, प्रेजेंट वर्तमान में, सही है ना। आगे चलते हैं, 10 साल पहले इनकी उम्र का अनुपात, 10 साल पहले इनकी उम्र का अनुपात चार अनुपात तीन अनुपात दो था। 10 साल पहले, 10 साल पहले ए बी सी कितना था, चार अनुपात तीन अनुपात दो था। कब? 10 साल पहले। 10 साल पहले की बात हो रही है भैया, 10 साल पहले, मेरी बात समझ रहे हो नहीं? 10 साल पहले। अब मुझे एक बात बता दो यार, 10 साल पहले, तुम दिमाग लगाना, 10 साल पहले, और ये वर्तमान है, तो 10 इसमें से घटाओ, 10 इसमें से घटाओ, 10 इसमें से घटाओ, तो टोटल इसमें से 30 घटा दो। जब 30 घटाओगे तो इनकी उम्र का जो सम आएगा, इसमें से 30 घटा दो तो 4 और 3 7 और 2 9, 9 का मान 60 साल आएगा, 63 साल नहीं आया समझ में, 63 कहां से आया भैया? एक बात बताओ, ये कब की उम्र है मुझे बताना, वर्तमान है, प्रेजेंट, और ये कब की उम्र है, 10 साल पहले की, तो 10 साल पीछे जाओ, इसमें 10 कम करो, इसमें 10 कम करो, इसमें 10 कम करो, टोटल 30 कम कर दो। तो जब 30 कम करोगे तो 10 साल पहले की जो उम्र होगी इन तीनों की, इन तीनों की वो कितनी होगी, वो 63 साल होगी 10 साल पहले। तो 4 और 3 7 और 2 9, 9 का मान 63, 1 का मान 7, और 1 का मान 7, तो भैया 1 का मान 7 है तो 4 का मान 28 हो गया। लेकिन ये 10 साल पहले की उम्र है, इसमें 10 और जोड़ दो तो आंसर आ गया 38 साल। एक ही वर्तमान उम्र 38 साल है। बोलो हाँ या ना? यार, कितना तो आसान क्वेश्चन है, आप ये भी नहीं कर पा रहे क्या? इतना घटिया क्वेश्चन भी नहीं कर पा रहे क्या आप लोग? मुझे ये बताओ जल्दी से, है ना। 490 बच्चे हैं, 490, और सिर्फ आप ये अंदाजा लगा लो, तब से मैं पढ़ा रहा हूं ना, 500 बच्चे लगातार पढ़ रहे हैं, लाइक सिर्फ 500 है, और इतने बच्चे हमारे, ये नहीं कि सारा एक एक बच्चा भी लाइक करे ना, एक एक बच्चा भी लाइक और शेयर ठोके, मजा ना आ जाए, कितना अच्छा फील होगा। लेकिन तुम करते ही नहीं हो। लो मैं अपने बैच का प्रमोशन कर लूं, लो मैं प्रमोशन करूंगा पहले अपने बैच का, क्यों ना करूं भाई, मैं अपने बैच का प्रमोशन नहीं करूं? हर कोई करता है, विराट कोहली नहीं करता प्रमोशन, सचिन तेंदुलकर नहीं करता प्रमोशन, हम तो छोटे आदमी हैं तो हम भी प्रमोशन करेंगे भाई, क्यों ना करें बताओ जरा, इसी से ही तो हमारी कमाई होगी। सर हमारा जो बैच आ रहा है वो 18 तारीख को आ रहा है ना, 1299 इसकी फीस है। तो जिसको भी प्री SSC प्री मेंस आपको कोई भी पेपर देना हो, chsl या CGL या सीपीओ या एमटीएस या कोई भी पेपर की तैयारी करनी है ना आपको, तो ये बैच बिल्कुल परफेक्ट है। आपको सारी चीजें पढ़नी है, एक एक चीज पढ़ना है, लेकिन ध्यान रखना मैं बहुत धीमे धीमे पढ़ाता हूं। मेरी एक नेगेटिव ये मैं अभी बता दूं, मेरी एक नेगेटिव ये मैं बहुत धीमे धीमे पढ़ाता हूं, लेकिन ये भी अच्छी बात है कि छुड़वाता कुछ नहीं हूं।
समझ रहे हो नहीं? तो मेरा एक नेगेटिव पॉइंट ये, मैं बहुत धीमे धीमे पढ़ाता हूं, लेकिन मैं छुड़वाता कुछ नहीं हूं, सारी चीजें मैं पढ़ाता हूं, सही है ना। एक एक चीज मैं टाइप वाइज में पढ़ा देता हूं, अपने यार मित्र दोस्त पोस्तों को सबको बता दिया करो आप लोग, सही है ना। आगे चलेंगे भाई, आगे की भाई इतनी बातें ही कर पाते हैं हम, इससे ज्यादा तो बातें कर नहीं पाएंगे। आप मेरी बात को समझ रहे हो नहीं? ये क्वेश्चन करो भाई जल्दी से, ये वाला क्वेश्चन आज हम इसे खत्म करके ही जाएंगे, भागेगा कोई नहीं। एज को खत्म करके ही जाएंगे, बिल्कुल खत्म कर देंगे हम इसको, उम्र को, समझ गए नहीं? जल्दी से इस क्वेश्चन को करो, बहुत जल्दी, इससे बाहर नहीं आएगा। अब मेरी बात सुन लो कि सर एक विद्यालय में 600 बच्चे हैं, है ना? कितने बच्चे हैं टोटल? 600 बच्चे हैं टोटल, बच्चे 600। लड़कों की औसत उम्र, ये उम्र है, ये उम्र है, लड़कों की औसत उम्र 12 वर्ष है, लड़कियों की औसत उम्र 11 साल है, ये उम्र है, उम्र 11 साल। उस विद्यालय की कुल औसत उम्र 11 साल 9 महीने है। मेरी बात को सुन लेना है इंग्लिश वाले बच्चे। टोटल बच्चे 600 हैं, लड़कों की औसत उम्र 12 साल है, लड़कियों की एवरेज एज 11 साल है, और पूरे सारे लोगों की एवरेज एज 11 साल 9 महीने। तो बड़ा आसान है, ऐसे क्वेश्चन कभी भी आए ना तो ऐसे कर लेना। मैं बताऊं ऐसे, ये तो लड़के हो गए और ये हो गई लड़कियां। मैं आपको एवरेज में पढ़ाऊंगा ये चीज है। लड़कों की औसत उम्र 12 साल है, लड़कियों की औसत उम्र 11 साल है, और लड़के और लड़कियों को मिला दें तो उनकी उम्र 11 साल कितनी है? 11 साल कितनी, जल्दी बोलो। लड़के और लड़कियों को दोनों को मिला दें तो 11 साल, 11 साल 9 महीने है। बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना। ऐसा क्वेश्चन कभी भी आए, मैं आपको एलिगेशन में पढ़ाऊंगा, जब एलिगेशन में नहीं, जब एवरेज एज पढ़ाऊंगा, जब एवरेज एज आएगा ना हमारा टॉपिक, तब मैं आपको ये चीज पढ़ाऊंगा। तो वो कह रहा है सर लड़कों की औसत उम्र 12 साल है, लड़कियों की औसत उम्र 11 साल है, और लड़कियों लड़कियों को जोड़ दें तो 11 साल 9 महीने, दोनों को मिला दें, पूरी class की बात करें तो एलिगेशन बोलते हैं इसे हम। अब इनमें बड़ा कौन है? ये है। 12 में से इसको घटाओ, 12 में से 11 साल 9 महीने घटाओ तो कितना बचेगा? 3 महीने नहीं बचेगा। एक बात बताओ, 12 साल है और ये 11 साल 9 महीने, तो इसमें से इसको घटाओगे 3 महीना नहीं बचेगा? बिल्कुल बचेगा। इसमें से इसको घटाओ 11 साल 9 महीने और 11 साल, इसमें से इसको घटाओ तो 9 महीने। एम का मतलब महीने, इनको काट लो, तीन तिया नौ, तीन एकन तीन, और ये जो आया ये, ये लड़के और लड़कियों का संख्या का अनुपात आ गया। तो 3 और 1 4, और 4 का मान टोटल, लड़के 3 हैं लड़कियां 1 है, 3 और 1 4 है टोटल। और क्वेश्चन में क्या रहा है 600, तो 4 का मान 600 और 1 का मान डेढ़ सौ, एक का मान डेढ़ सौ, तो भैया लड़कियां कितनी हैं? लड़कियां तो गुरुजी डेढ़ सौ हैं और एक का मान डेढ़ सौ और लड़के हो गए डेढ़ सौ गुना हो रहा है, तो सर लड़कियां लड़के कितने हो गए? साढ़े चार सौ। एक का मान डेढ़ सौ, एक का मान डेढ़ सौ, तीन का मान साढ़े चार सौ। तो हमसे पूछे कि कितने लड़के हैं, कितनी लड़कियां हैं, तो जवाब दे देंगे। तो हम बोलेंगे सर लड़कियां तो हैं डेढ़ सौ, लड़के हैं साढ़े चार सौ। अब पता है ये क्वेश्चन मैंने बता तो दिया, लेकिन मैं आपको एक बहुत बड़ी बात बताने जा रहा हूं। मेरी बात को सुनना और बड़े ध्यान से सुनना, मेरी बात को बहुत ध्यान से सुनना, लेकिन है ना, मैं एक बहुत बड़ी बात बता रहा हूं। सच बताऊं तो जो एज नाम का जो ये चैप्टर होता है ना, ये एज नाम का जो ये चैप्टर होता है, ये चैप्टर दो बार आता है। समझ में आ गया? एक तो आता है ये रेशियो के अंदर और एक आता है ये एवरेज के अंदर। समझ में आ गया? ये चैप्टर आपको सच बताऊं तो दो बार पढ़ना पड़ेगा। कितनी बार पढ़ना पड़ेगा? दो बार। अलग अलग है। इस चैप्टर के दो हिस्से हैं, एक तो पार्ट नंबर वन और पार्ट नंबर टू। इस बात को ध्यान रखना। तो अभी हम जो पढ़ रहे हैं वो ये वाला एज पढ़ रहे हैं, और जब मैं एवरेज पढ़ाऊंगा तो फिर ये चीज भी पढ़ाएंगे। समझ में आ गया? एक क्वेश्चन तो यहां से आता है हमेशा, ज्यादातर कोई भी पेपर देख लेना, एक क्वेश्चन तो आपको यहां से मिलेगा और ज्यादातर परिस्थिति में एक क्वेश्चन यहां से मिलेगा। तो आप जब भी पेपर देखेंगे तो हालांकि दो क्वेश्चन तो नहीं मिलते, एज का एक क्वेश्चन मिलता है, लेकिन कभी-कभी ऐसा होगा कि आपको दो-दो क्वेश्चन भी मिल जाएंगे एज के। समझ में आ गया? तो एज कितनी बार पढ़ना है सर? हमको एज ना दो बार पढ़ना होता है, एक बार तो अनुपात एवं समानुपात के अंदर, एक बार एवरेज के अंदर। समझ गए आप लोग? नहीं तो इस बात को ध्यान रखना है ना आप लोग, कभी इस बात को भूल जाओ। जरा एक और क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ेंगे, मेरी बात को जरा सुनना है ना। ये क्वेश्चन देखेंगे, बहुत ही खूबसूरत प्यारा क्वेश्चन है, आप बताना जरूर, आपकी हालत खराब हो जाएगी। थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन है, पेशेंस रखना, मैं समझा दूंगा अच्छे से। मेरी बात को समझेंगे सारे बच्चे, है ना। अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा सा इसका अच्छा लेवल है। बात क्लियर होगी नहीं? तो सारे बच्चे हमारे पढ़ रहे हैं कितने बिंदास तरीके से। मैं तुम्हारे साथ हूं, तुम लगे रहो, है ना। मैं आपको इतना मेहनत करूंगा ना आपके साथ, आप बस पढ़ो जितना हो सके, जितना मेहनत कर सकते हो करते रहो, और मैं आपके साथ जी जान झोंक दूंगा। तुम कहो तो होली पर घर भी ना जाऊं। यदि तुम लोग मुझसे ये कहो ना कि सर होली पर घर मत जाओ, तो मैं बिल्कुल घर नहीं जाऊंगा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? कितने बच्चे ये चाहते हैं कि मैं होली पर अपने घर ना जाऊं, मुझे ये बता दो, मैं लगातार पढ़ा दूंगा। तीन चार दिन की छुट्टी है। यदि आप मुझसे ये कहेंगे कि सर आप होली पर मत जाइए, आप पढ़ाते रहिए, मैं पढ़ाता रहूंगा। आप यदि कहेंगे नहीं सर चले जाओ दो दिन होली की छुट्टी पे, तो मैं चला जाऊंगा। जैसा आप कहो, आपकी मर्जी है, मुझे कोई दिक्कत नहीं, मैं पढ़ाता रहूंगा। क्योंकि यार इतने बच्चे हैं ना पढ़ने वाले, समझ में आ गया ना। तो कहीं ना कहीं इन सारे बच्चों के बारे में सोचना पड़ेगा। चार साल पहले एक ही उम्र, सुनना बहुत प्यारा क्वेश्चन है।
वो कह रहा है चार साल पहले ए की उस समय की उम्र का आधा और बी की उस समय की उम्र का चार गुना का अनुपात पांच अनुपात बारह है। इसका मतलब ये हुआ कि सर ए की उम्र का आधा है ये, इसका मतलब यहां पे दो की गुणा कर लो, और ये चार गुना है, इसे चार से डिवाइड कर दो, तो इसका मतलब ये हुआ एक्चुअल रेशियो जो आएगा वो दस अनुपात तीन आएगा। ए और बी की उम्र का जो रेशियो आएगा कब का, चार साल पहले, चार साल पहले की उम्र, फोर ईयर एगो। समझ में आ गया, बात क्लियर होगी। दो दिन के लिए मैं चला जाऊंगा, सही है ना, बहुत दिन हो गए तो मैं दो दिन के लिए मैं अपने घर चला जाऊंगा, सही है ना। सारे बच्चे बोल भी रहे हैं, ज्यादातर बच्चे, तो दो दिन मैं अपने घर चला जाऊंगा दो दिन के लिए, उसके बाद फिर मेहनत कर लेंगे, है ना। तो दो दिन तो होली मना ही लूंगा, गांव नहीं गया बहुत दिन से, है ना, बहुत दिन हो गए घर गए बिना। अब तो लोग बाग भी कह रहे हैं कि भाई क्यों नहीं, अब मैं गांव का रहने वाला हूं और गांव में तुम्हें पता ही है ना, बहुत सारे यार दोस्त हैं, मित्र हैं गांव में। हमारे पिताजी खेती करते हैं, किसान आदमी है, तो मन करता है गांव जाने का, खेत वेत पर घूमने का भी मन कर रहा है, मन ये कर रहा है खेतों पर भी घूम के आऊं, समझ लो बहुत दिन हो गए, तो मेरा मन कर रहा है, तो मैं सोच रहा हूं कि मैं दो दिन के लिए चला जाऊं होली पर। तो अब मेरी बात को सुनेंगे कि चार साल पहले, चार साल पहले, मेरी बात को समझ रहे हो नहीं, चार साल पहले की बात हो रही है, चार साल पहले, मेरी बात को सुन लो। और वो कह रहा है कि सर चार साल पहले ए की उम्र उस समय, ए की उस समय की उम्र का आधा, मतलब ए की उम्र का तो आधा दे रखा है, ये जो रेशियो है ना ये आधा दे रखा है, दो की गुणा कर दो, और बी की उस समय की उम्र का चार गुना का अनुपात, अच्छा ये चार गुना है तो चार से डिवाइड कर दो, एक्चुअल रेशियो मिल जाएगा। तो ए की एक्चुअल उम्र आएगी दस यूनिट और बी की एक्चुअल उम्र आएगी तीन यूनिट, चार साल पहले ये रेशियो आ गया। आठ वर्ष के बाद ए की उस समय की उम्र का आधा और बी की उस समय की उम्र से दो वर्ष कम होगा। बी की वर्तमान उम्र बताओ। बेहतरीन क्वेश्चन है। वो ये कह रहा है, पहले मेरी बात को सुनते रहना, ये चार साल पहले की उम्र है, अच्छी बात है सर, इसमें चार जोड़ो सर, पहले तो इसमें चार जोड़ो और इसमें चार जोड़ो। मैंने कहा चलो यार जोड़ लिया, क्योंकि वर्तमान उम्र आ गई ना, इसमें भी चार, इसमें भी, तो ये वर्तमान प्रेजेंट एज आ गई। अब वो क्या कह रहा है, इसमें चार जोड़ो, जोड़ लिया मैंने चार, लो जी सर इसमें भी चार जोड़ो, जोड़ लिया ये लो। अब वो क्या कह रहा है, मेरी बात को सुनते रहना। अब वो ये कह रहा है सर आठ साल के बाद, ये तो ए की वर्तमान उम्र आ गई और ये बी की वर्तमान उम्र, आठ साल के बाद, अच्छा भैया लो इसमें भी आठ जोड़ो, इसमें भी आठ जोड़ो, आठ साल की बात कर रहा है, इसमें भी आठ जोड़ो, इसमें भी आठ जोड़ो। अब वो क्या कह रहा है, सुनते रहना, आठ साल के बाद क्या हुआ, आठ साल के बाद पता है वो क्या कह रहा है, ए की उस समय की उम्र का आधा बी की उस समय की उम्र से दो वर्ष कम होगा।
मतलब वो ये कह रहा है कि इसका आधा करो, आधा कर लिया, चलो इसका आधा कर लो, आधा मतलब समझ रहे हैं ना, डिवाइड बाई टू, सर सही है, इसको आधा कर लिया तो ये तो आ जाएगा सर पांच एक्स, इसका आधा करेंगे छह, और सर इनका डिफरेंस जो लोगे ना, इसका ये बी की उम्र और ये ए की उम्र, सर इनका जो डिफरेंस होगा इसमें से इसको घटाओ, है ना, तो थ्री एक्स प्लस बारह, ये तो थ्री एक्स प्लस बारह है, और इसमें से इसको घटाओ फाइव एक्स माइनस छह, तो वो दो साल आएगा। क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है कि दो वर्ष होगा। बेहतरीन क्वेश्चन है, सुन लो समझ लो आप लोग। तो कितना हो गया बताना जरा, मेरी बात को सुनो। तो ये टू एक्स हो गया, उधर जाके टू एक्स, और ये छह, छह में से दो घटाएंगे तो कितना आएगा बोलो जरा, चार। एक्स का मान दो आ गया। मेहनत करने के बाद एक्स का मान दो आ गया। हमसे बोल रहा है बी की वर्तमान उम्र बताओ। अरे भैया जब एक्स का मान दो आ गया तो तीन दूनी छह, तो बी की, लेकिन बी की जो ये उम्र है चार साल पहले की उम्र है, चार और जोड़ दो, आंसर आ गया दस साल। आपको सच बताऊं ना तो ये बेहतरीन तरीका है। बहुत सारे लोग तो नई नई बातें करेंगे, समझ में आ गया। हकीकत बताऊं तो ये बेहतरीन तरीका है। समझ में आया सारे लोगों को? नहीं आया? कैसी लगी ये class, कैसी लगी ये मैराथन class? दो दिन के अंदर अंदर कोमल यादव सर की class आज रात दस बजे, दस से ग्यारह प्रैक्टिस class बोलेंगे। CHSL का, CHSL का मतलब वो प्रैक्टिस सेशन कराएंगे, बहुत बेहतरीन और मेहनत के साथ वो पढ़ाते हैं। मेरी बात समझ रहे हो? तो अब आप जाते जाते मुझे ये बताएंगे कैसी लगी ये class. कोई जाएगा नहीं, पहले अपने बैच का प्रमोशन तो कर दूं भाई, ऐसे कैसे भेज दूंगा, ऐसे कैसे भेज दूंगा, सही ना। सबको आना है दस बजे, है ना, सारे बच्चे। कोमल सर पढ़ाएंगे दस बजे। कोमल सर का CHSL का पेपर, वो पेपर डिस्कशन कराते हैं तो बड़ा फायदा रहता है उसके लिए, है ना। तो ये बात समझ गए। मेरा घर बुलंदशहर है भाई, हम बुलंदशहर के पास ना हमारा गांव भटौला पड़ता है। तो कैसी लगी आपको? और सुन लो, जाने से पहले, जाने से पहले एक तो कल वाली class का ना रिमाइंडर सेट कर देना, और कैसी लगी आपको ये class? खत्म हो गया पूरा chapter, ये बैच तो अट्ठारह तारीख को आएगा, इसे तो तुम छोड़ो, ये हो गया खत्म हमारा, सही है ना, पूरा chapter हो गया खत्म। समझ में आया भैया? ऑल the best. कैसी लगी ये class हमारी, मुझे सच सच बताना कैसा लगा ये chapter, मैराथन class. दो दिन में हो गई ये class, दो दिन में मैंने पूरा टॉपिक खत्म कर दिया। अब आप किताब से क्वेश्चन लगा लेना, समझ में आ गया, बात क्लियर हो गई, समझ में आ रहा है? वॉचिंग से ज्यादा लाइक है, कैसी लगी? बहुत सुंदर। अब आप मुझसे बातें बना लो जिसको बनाना है ना, सही है ना। ईस्ट और वेस्ट, ईस्ट और west, Pushpendra sir is best. बहुत बहुत धन्यवाद सर। गाना बुआ चल रही हैं। चलो सर जी हम बिहार से हैं, बहुत बढ़िया उत्तम जी। अब मुझसे आप बातें बना सकते हैं, जिसको भी बातें बनानी है। कैसी लगी आपको ये class? कल से हम एक नया टॉपिक पढ़ेंगे, है ना, समझ रहे हो नहीं? और ज्योमेट्री हमारी चल रही है, परेशान मत होना, ज्योमेट्री पूरा पढ़ाऊंगा। एक तो सारे बच्चे ज्योमेट्री को रिवाइज करके आएंगे प्लेलिस्ट से, जितना भी मैंने प्लेलिस्ट बनवा रखी है ना ज्योमेट्री की जो प्लेलिस्ट है, उस पूरी प्लेलिस्ट को ज्योमेट्री वाली जो class हुई है उनको पढ़ के आएंगे। मेरी बात समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? पूरी ज्योमेट्री को पढ़ के आएंगे, सारे बच्चे पढ़ के आएंगे, है ना। और एक रिमाइंडर सेट कर लेना कल वाली class का। बहुत सुंदर भाई, है ना। तो कितना बढ़िया लग रहा है, मैं हर बच्चे के कमेंट पढ़ रहा हूँ। हैप्पी होली बोल रहे हैं कुछ बच्चे, कल बोलना, अभी तो कल भी पढ़ाऊंगा, कल भी तो class है, अभी थोड़े मैं घर जा रहा हूँ, कल भी पढ़ाऊंगा। सर मैं आपका बहुत बड़ा फैन हूँ, दीपक कुमार, बहुत बहुत धन्यवाद भाई। जितेंद्र जी, सारे बच्चे अब मुझसे बात बना लो जिसको बातें बनानी। आदित्य, बहुत तेज तेज कमेंट चल रहे हैं भाई, पकड़ में भी नहीं आ रहे यार, नहीं पढ़ पा रहा। कमेंट ना बहुत तेज तेज भाग रहे हैं, बहुत तेज तेज, क्या करें, पढ़ ही नहीं पा रहे हम आपके कमेंट को, है ना। चलो सिद्धार्थ हैं, विशाल हैं, संदीप हैं, पूजा जी हैं, ललित जी हैं, आदित्य जी हैं भाई, नहीं यार सौरभ जी हैं, बादशाह हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बादशाह, अंकित सिंह हैं, बीनू जी हैं, सबीर जी जुड़े हुए हैं, पूजा हमारे साथ हैं, बहुत सारे बच्चे जुड़े हुए हैं। बातें बना लो जिसको बनानी है। राहुल शुक्ला जी, सर मैं भटौला के पास फतेहपुर से हूँ। मोहित जी, बहुत बहुत धन्यवाद मोहित जी भाई। देख रहे हो मेरे गांव के पास के बच्चे भी पढ़ रहे हैं मुझसे, फतेहपुर से भी पढ़ रहे हैं बच्चे हमारे, मेरे गांव के बच्चे भी पढ़ रहे हैं। देख रहे हो वीर सर, मेरे गांव के पड़ोस के बच्चे भी हैं। ट्रिग्नोमेट्री भी पढ़ाएंगे हम, बिल्कुल पढ़ाएंगे भाई। होली पे भाई दो दिन तो हम घर जाएंगे, सुन लो हमारी बात है ना, घर जाने का मन भी है हमारा। तो बहुत बहुत बढ़िया, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत मजा आया आपको पढ़ा करके, है ना। ऐसे ही पढ़ते रहिए, आपको ऐसे ही पढ़ाता रहूंगा, पूरा कोर्स कराऊंगा, पूरी ईमानदारी के साथ, शिद्दत के साथ, लगन के साथ, मेहनत के साथ, एंथुजियाज्म और जील, पूरी जी जान झोंक दूंगा मैं। दस से ग्यारह कोमल सर आपको पढ़ाएंगे पेपर। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मेरा बैच यार दोस्तों को जरूर बता दिया करो आप लोग, है ना, तुम नहीं बताओगे तो कौन बताएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। नए chapter, नया chapter होगा कल, नया जोश होगा, नई एनर्जी होगी। कल एक नए chapter के साथ आठ बजे हमारी मुलाकात होगी।